जय हिंद। INS Vikrant जो भारत का पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर है, इसके बारे में टोटल स्पेसिफिकेशन, इसमें कैसे कैसे ये काम करता है एयरक्राफ्ट कैरियर, इसके बारे में समझते हैं। देखिए, भारत जब आज़ाद हुआ था तो हमारे पास नेवी बहुत कमज़ोर थी और तटरेखा बहुत बड़ी थी, इसलिए भारत को एयरक्राफ्ट कैरियर की ज़रूरत थी जिसके ऊपर से हम हवाई जहाज़ों को उतार सके, क्योंकि फाइटर एयरक्राफ्ट छोटे होते हैं, वो ज़्यादा दूर नहीं जा सकते हैं, क्योंकि उनका फ्यूल टैंक भी छोटा होता है। बड़े बनाएँगे तो फिर जहाज़ पकड़ा जाएगा, मार के गिरा दिया जाएगा, तो छोटे दूर तक ही वो जा सकते हैं, इसलिए हमें एयरक्राफ्ट कैरियर की ज़रूरत पड़ी। जो द्वितीय विश्व युद्ध में सबसे ज़्यादा यूज़ हुए तो ब्रिटेन का एक जहाज़ बन रहा था एच एम एस हरकुलियस, ये अपने काम नहीं आ सका क्योंकि ये बनते बनते कि द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो गया। तो भारत ने इसे उन्नीस में खरीद लिया और 1961 में अपने हिसाब से इसे मॉडिफाई करके अपने करियर में शामिल कर लिया और ये उन्नीस संतानवे तक भारतीय सेना में रहा ये एयरक्राफ्ट कैरियर। हमने उसको नाम दिया INS Vikrant. तो विक्रांत जो है हमारे साथ कई यादें जोड़ा है 1971 की लड़ाई में। 1971 की लड़ाई में बांग्लादेश का नक्शा पलट के रख दिया, यही विक्रांत इसको डुबाने के लिए आया था। पाकिस्तान का पीएनएस गाजी जो खुद डूब के चला गया। और 1971 की ये वीडियो को, ये पिक्चर को कोई भूल नहीं सकता। हालाँकि 1971 की लड़ाई पे हम पूरा एक वीडियो बना दिए हैं, कितने लोग देख लिए होंगे लोग। अब हम समझते हैं विक्रांत के बारे में। विक्रांत जब रिटायर हुआ तो इसे तोड़ दिया गया। हालाँकि ये नहीं तोड़ना चाहिए था, इसे एक म्यूज़ियम बना देना चाहिए क्योंकि इसने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए थे, इसे करना गलत था। हालाँकि इसे डिमोलिश कर दिया गया यहाँ पर और इसके लोहे को, मतलब बहुत ज्यादा इसमें लोहा निकलता है, इस लोहे को बजाज कंपनी ने खरीद लिया था और उसने एक मोटरसाइकिल बनाया था विक्रांत। आप देखे होंगे उसका इस तरह से लोगो रहता है। हालाँकि एक तरह से अच्छा ही काम किया, उसने कहा कि इसमें देश का लोहा लगा हुआ है विक्रांत जहाज़ का। विक्रांत के डिमोलिश के बाद हमारे पास एक और था विराट, उसको भी हम लोगों ने रिटायर कर दिया। विक्रांत और विराट के रिटायर होने के बाद भारतीय नौसेना ने यूक्रेन से, जो पहले यूएसएसआर का था, INS विक्रमादित्य को खरीदा। ये क्यू क्लास का एक एयरक्राफ्ट कैरियर था, इसको हम लोग ने मॉडिफाई किया और इसे रखा। तो भारत जैसे इतने बड़े तटरेखा वाला और भारत के दोनों तरफ़ दुश्मन है। अब यहाँ पे चाइना ने ग्वादर पोर्ट बना लिया, इसलिए उसका यहाँ से कनेक्टिविटी भी ईजी है और चाइना इस साइड से भी, तो हमें दो एयरक्राफ्ट कैरियर की हमेशा ज़रूरत पड़ती है, एक एयरक्राफ्ट कैरियर से हो नहीं पा रहा था। तो हम लोगों ने एक दोबारा विक्रांत बनाया। अब आप कहेंगे सर दोबारा कैसे विक्रांत, वो तो टूट चुका था। तो समझिए कैसे। आप बाहुबली मूवी देखे होंगे, हई बकलोलिया के चक्कर में बेचारा मरा गया, ही कटप्पा मार दिया, तो अमरेंद्र बाहुबली मारा तो उसका बेटा जो आया सेम उसी शकल का लगभग लगभग नाम मैच था, तो वैसे ही हम लोग का विक्रांत आया। एक विक्रांत जो खत्म हो गया तो जिस तरह से अमरेंद्र बाहुबली के जगह पे महेंद्र बाहुबली आए थे, उसी तरह विक्रांत फ़र्स्ट के जगह पर विक्रांत सेकंड आया। पहला विक्रांत ब्रिटेन का बना था एचएमएस, और इसको हम लोगों ने खुद ही बनाया है, तो इसको बना लिया है। अभी इसे हम लोगों ने सी ट्रायल में भेजा है। ये तेईस बाईस लगभग बाईस हज़ार करोड़ में बनाया गया है इसे, और इसे बनने में लगभग दस साल लगा। अभी एक साल और इसका सी ट्रायल लगेगा, 2013 से 2022 के बीच में इसे बनाया गया। ये इंडिजीनियस बना है। जब कोई चीज़ उसी देश में बनता है तो उसे इंडिजीनियस कहते हैं। तो इसका लगभग 80 परसेंट पार्ट, सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट, एटी नहीं, बाहर इंडिया में ही बना है, तो इंडिजीनियस है। बाकी बहुत सी चीजें बाहर से आती हैं, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। इसमें लगभग लगभग आप समझिए कि सवा लाख हॉर्स पावर की इसकी क्षमता है, यानी एक लाख दस हज़ार घोड़ा मिलकर जितना खींचेंगे वो सोचो अकेले खींच देता है। दो हज़ार पूरा इक्कीस में इसका सी ट्रायल होगा। इसे कोची शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया है। कोची शिपयार्ड लिमिटेड भारत का सबसे बड़ा शिपयार्ड है, जो बड़े बड़े जहाजों को बनाता है। पहले इसे ड्राई डॉक में रखा जाता है, नीचे का पेंदी उदी बना दिया जाता है, सब कुछ हो जाता है तो इसे समुद्र में उतार दिया जाता है। समुद्र में उतारने के बाद इसके ये एविएशन कॉम्प्लेक्स, ऊपर रडार वगैरह, इस सब चीज़ के ऊपर के डेक को बनाया जाता है। शुरुआत में जब ये ड्राई डेक में रहता है तो इसमें कुछ नहीं होता है। जैसे देखिए ना, इसका ये जो कॉम्प्लेक्स था यहाँ पर एविएशन कॉम्प्लेक्स तो, तो है ही नहीं है, तो पहले नीचे का एरिया बना दिया जाता है। जब पूरा बन जाता है तो इसे बाहर में खड़ा कर दिया जाता है। देख रहे हैं यहाँ पर ये बहुत बड़का है कोची शिपयार्ड, यहाँ एक कोपचा टाइप का देख रहे हैं, इसमें ससुरा इसको घुसा देगा और इसका मेंटेनेंस करेगा। तो कोची शिपयार्ड बहुत बड़ा है, इसमें इसीलिए टाइम लगते हैं, नहीं तो छोटे मोटे जहाज़ में झमेला ही नहीं है। कोची शिपयार्ड को बड़का जहाजुआ बनाने में दिक्कत होता है, कई किलोमीटर मतलब लंबे होते हैं सब एरिया में, और छोटका छोटका को तो ससुरा टांग के उठा देता है कि चल सोचो जो उन्हें मछली मारना है यहाँ पर। INS Vikrant को अभी बनाकर इसका सी ट्रायल में उतार दिया गया। इसकी लंबाई 860 फीट, 203 फीट इसकी जो विड्थ है, एक सौ चौरासी फीट इसकी ऊंचाई है। यहाँ पर एरिया लगभग 1.2.5 एकड़ में है, सोचो उतना एकड़ जगह है यहाँ पर। टॉप स्पीड इसकी बावन किलोमीटर पर आवर है, ये 15,000 किलोमीटर जा सकता है। एक सौ छियानवे ऑफिसर रख सकते हैं, ग्यारह सौ उनचास इस पे सेलर रह सकते हैं। इसके अलावा इस पे ऊपर एविएशन क्रू रहेंगे, सब हेलीकॉप्टर रहेगा, उसके पायलट इंजीनियर, जहाजें रहेंगे उसके पायलट इंजीनियर। अब ये सी ट्रायल में रहेगा एक साल तक। एक साल में इसकी हर चीजों को जांच किया जाएगा, इसका ड्राफ्ट देखा जाएगा, जितना अंदाजा किया गया था उतना ही है या नहीं है। इसका टर्निंग रेडियस देखा जाएगा, क्योंकि जहाजों को युद्धक जहाज ऐसे बहुत जल्दी टर्न कर लेना चाहिए। इसका स्पीड ब्रेक को देखा जाएगा, इसका स्पीड ट्रायल किया जाएगा और इसके पूरे एक साल तक जब ये ट्रायल चलेगा, इसका एंकर रूम, एंकर कैसे गिर रहा है, क्योंकि ये एंकर जो होते हैं सब बहुत मदद करते हैं जहाजों को रुकने में और अचानक टर्न लेने में। फुल स्पीड में जहाज जाती है, एंकर गिरा दीजिएगा तो पीछे से टर्न कर जाती है अचानक। एंकर छोटा नहीं होता है, देख रहे हैं बाबा इसी में बैठा है टकलू यहाँ पर, तो बहुत हैवी होता है, इसका इमरजेंसी ब्रेक कह सकते हैं इसमें। इसके इंजन वगैरह की जांच होगी, बहुत हैवी इंजन लगाया जाता है। इसके इंजन को पास क्या किया गया, देखिए डीजल इलेक्ट्रिक इंजन लगाया जाता है इसमें। इंजन का जो शाफ्ट जितना लंबा रहेगा उतने जल्दी जहाज पकड़ी जाएगी, क्योंकि जितना लंबा ये इंजन का ये प्रोपेलर शाफ्ट आएगा उतने ज्यादा जहाज में वाइब्रेशन आएगी। जो इस पे एयरक्राफ्ट कैरियर रखे जाते हैं वो ऊपर नहीं रखे जाते, इसके नीचे वाले डेक में रहते हैं सेकंड फ्लोर पर। और नीचे ले जाने के लिए यहाँ एक लिफ्ट लगा रहता है जिसे हम लोग एयरक्राफ्ट लिफ्ट कहते हैं, और इसी में जहाजों को रख के नीचे लेके जाया जाता है यहाँ पर। अब ये इसके बारे में भी कुछ लोग करें ये छोटा है बड़ा, इसको समझिए यहाँ पर। जैसे यहाँ देखिए ये ऊपर का डेक है, जहाज इसके अंदर रखी हुई है, लेकिन ये INS विक्रमादित्य का है। विक्रमादित्य के साथ खराबी क्या है कि इसका लिफ्ट सामने है। लिफ्ट सामने के होने की वजह से जहाजों को जितना बड़ा जहाज है उतने बड़े लिफ्ट करना पड़ेगा, जबकि INS Vikrant जो हम लोगों ने बनाया है इसका लिफ्ट जो है वो सी फेसिंग की ओर, समुद्र की ओर। तो देखिए ये लिफ्ट जब सी फेसिंग की ओर रहता है तो ये लिफ्ट छोटा भी रहेगा ना, तो जहाज यहाँ ले आइए और जहाज का कुछ हिस्सा बाहर लटका दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग का जो लिफ्ट है वो सी फेसिंग है विक्रांत का, दो दो तो लिफ्ट है। एविएशन कॉम्प्लेक्स जो ऊपर आइलैंड होता है, उसके एक साइड इधर, एक साइड इधर, दो दो लिफ्ट है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर इसका ये लिफ्ट, इसका जहाज़ का इतना हिस्सा देखिए समुद्र के बाहर है। फिर भी कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर, क्योंकि ये सिर्फ़ इसी फेसिंग है, फिर इसको उठा लिया जाए। देखिए, सारी जहाजें अंदर होती हैं, अंदर ही इसकी सर्विसिंग, मोबिल, तेल, पेट्रोल, डीजल, ये सब बंद किया जाता है, बदला जाता है, सर्विसिंग वगैरह सब अंदर होता है। जहाजे में फ्यूल वगैरह सब अंदर लोड कर दिया जाएगा, हथियार वगैरह लोड करके उसके बाद ऊपर ला दिया जाता है, ऊपर खड़ा है। सब जो है सब ऊपर एकदम रेडी है सभी सब। और नीचे बात देखिए, दो चार को झांक रहे हैं सब इधर, ये सब अभी सर्विसिंग हो रहा है इन सब का। कुछ लोग का कहना है कि ये नौ मीटर का ही है ये लिफ्ट, अब किसी ने इसे जांचा नहीं है, सेटेलाइट इमेज के हिसाब से उन लोगों ने अंदाज़ा लगा दिया है नौ मीटर का। और इनका कहना है कि भाई देखिए, इसमें ना मिग ट्वेंटी नाइन के फिट हो जाएगा, क्योंकि मिग ट्वेंटी नाइन जो के है, नेवल वर्जन है, इसका विंग्स ऐसे फोल्ड हो जाता है। तो जब ये हैंगर में जाता है ना, तो इसे फोल्ड करके और नीचे चल जाता है, उतर के आता है, जब उड़ना रहता है तब खोलता है, फिर उड़ जाता है। अब ये लेकिन तेजस भी आराम से फिट हो जाएगा, लेकिन जो अभी नेवी में सबसे तगड़ा चल रहा है एफ एटीन सुपर हॉर्नेट, ये फिट नहीं होगा, राफेल भी फिट नहीं होगा। अब ये किसी ने नापा नहीं है। अब दूसरी बात, ना हमारे पास एफ एफ एटीन है और ना ही राफेल का नेवल वर्जन है। इसको आने में भी अगर आठ दस साल लगेंगे, तो अगर मान के चलिए ये फिट नहीं हो पाएगा तो हम इसे लंबा चौड़ा कर देंगे, तो आप कहेंगे सर उसके लिए छह महीना टाइम लगेगा इसको अलग करना है। भैया इसको सर्विसिंग में भी छह महीना लगती है, किसको, पूरी बड़की जहाजिया। तो छह महीने मान के चलिए हमें इसे चौड़ा करना पड़ा, तो जब ये सर्विसिंग में जाएगी तो वहीं कह दिया जाएगा नेवी वालों से भाई इसको और चौड़ा कर दो। हालाँकि इसमें कहा जा रहा है कि 11 मीटर का है, लेकिन ये बहुत बड़ा इशू नहीं है, जब जरूरत पड़ेगी तो हम लोग कर लेंगे। अभी हमारे पास कौन सा है, तेजस ही है, नेवल तेजस तैयार कर रहे हैं, मिग ट्वेंटी नाइन की है। अब वो ये सब जहाज आएँगे 2030 के टाइम पे। हाँ ये बात अलग है कि मैं लिफ्ट को बड़ा होना चाहिए, जरूरत से थोड़ा सा ज्यादा ही बड़ा रहना चाहिए। छोटे में अगर लिफ्ट छोटा रहेगा तो जहाजिया ऊपर फंस जाएगी। मान के चलिए लिफ्ट छोटा है, जहाज बड़ा है, इसे रख दिए इसी पे जहाज, लिफ्ट वहाँ नीचे चल जाएगी, ऊपर फंस जाएगा इसे। इसका जो डेक होता है इसकी मार्किंग को समझते हैं। देखिए ये रेड लाइन जो दिखा रहा है, ये रेड लाइन ये ये हैंगर एरिया है, यहाँ जहाजों को खड़ा करना हो रहा है। यहाँ जहाजें खड़ी रहेंगी, वो जहाजें खड़ी रहेंगी जो रेडी टू फाइट है। और ये तो हैंगर है, यहाँ पर इसके रास्ते अंदर नीचे चली जाएँगे। अब ये जो येलो लाइन है ये रनवे का लाइन है। इसमें दो टाइप के रनवे होते हैं, एक शॉर्ट टेक ऑफ के लिए, यहाँ यहाँ से जो टेक ऑफ करेगा जहाज उसको पूरे फुल पावर के साथ उड़ना पड़ेगा क्योंकि ये रनवे छोटा होता है। एक यहाँ रहता है, यहाँ पे थोड़ा ये लंबा रनवे होता है। दोनों में सेम जहाजें उड़ती हैं, लेकिन अगर मान के चलिए आप ही को 100 मीटर का दौड़ और 200 मीटर का दौड़ लगाना है तो एनर्जी में डिफरेंस आता है। इसको इसलिए रखा गया है दो टाइप का कि ज्यादा से ज्यादा जहाजों को कम समय में उड़ाया जा सके। एक यहाँ से फटाक से उड़ान भरा, दो सेकंड का गैप देके एक ठोक उधर उड़ा दीजिए यहाँ पर, और एक ही रनवे रहता तो दिक्कत होता। इस रनवे के अलावा यहाँ पर लैंडिंग के लिए ये वाला स्ट्रिप होता है, लैंडिंग वाला स्ट्रिप होता है यहाँ पर, इस पर जहाजें लैंड करती हैं। ये गोल वाला है हेलीकॉप्टर को उतरने के लिए है यहाँ पर, हेलीकॉप्टर वगैरह को। आप कहेंगे सर यहाँ हेलीकॉप्टर रहेगा तो लैंडिंग कैसे करेगा, हेलीकॉप्टर को उड़ा दिया जाएगा, लैंड करके फिर रख देते हैं, अपने यूज के हिसाब से होता है यहाँ पर। अब इसके लैंडिंग के टाइम पे पीछे अरेस्टेड वायर रखना पड़ता है। देखिए यहाँ पे जहाजें हैं, ये खाली पे है, इसमें भी खाली दिखाया गया है, जबकि यहाँ पर है पूरा हैंगर लोड है। यहाँ पर ये सारी जहाजें जो हैं रेडी टू फाइट पे खड़ी हैं सब यहाँ पर। ये यहाँ पर अभी रनवे के पास देखिए, यहाँ से ये टेक ऑफ के लिए रेडी है, यहाँ से टेक ऑफ कर सकता है यहाँ पर।
जहाजों को आजकल उतारने के लिए कम जगह पे अरेस्टेड लैंडिंग किया जाता है। यहाँ तीन वायर होते हैं। अमूमन जहाज़ का जो पायलट होता है, जब लैंडिंग करने के लिए आता है तो इन तीन वायर में से बीच वाले वायर में फंसाने के लिए वो ज़्यादा प्रीफर करता है, क्योंकि पहले में अगर फंसाता है तो हो सकता है कि उधरे गिर जाए। देखिए, जहाज़ में नीचे हुक लगा होता है, इसी को कहते हैं अरेस्टेड लैंडिंग। ये आता है और इसमें फंसा लेता है। और ये फंसाता है तो ये जहाज़ लैंड करती है ना इसी हुक के वजह से। और ये जहाज़ जो भी पायलट आता है फुल पावर के साथ लाता है कि बाई the way अगर हुक ना फंसे तो वो वापस लेके उड़ जाए और फंस गया तो खुद ही रोक लेगा। और पायलट को पता भी चल जाता है, वो फुल पावर से आता है और केवल चक्का टच करता है और वो सोचता है कि भाग जाए और अगर फंस गया, उसको लगता है कि नहीं नहीं भाग रही है तो समझ जाता है फंस गया है, रोक देता है और नहीं तो लेकर फिर वापस उड़ जाएगा। कभी कभी नहीं हो फंसता है। पायलट को यहाँ पे लैंडिंग कराने में सबसे समस्या आती है क्योंकि एयरपोर्ट पर लैंडिंग कराना इजी होता है, लेकिन यहाँ पे जहाज़ कभी ऊपर नीचे घूमते हैं, कभी ऐसे, कभी लहर मारती है, उस पर से जहाज़ मूविंग होता है, तो इसको एंगल मिलाना बहुत मुश्किल हो जाता है कि इसका एंगल कैसे मिलाया जाए। तो इस एंगल को मिलाने में टेकॉन रडार मदद करता है। ये ऊपर से ये जो रडार देख रहे हैं यही बताता है कि देख बबुआ थोड़ा लैंडिंग तो जहाज़ को थोड़ा सा और ऊपर करो, नीचे करो, दाहिने बाएँ। समझ जाइए कि ये जिस तरह से वहां पर आईएलएस सिस्टम काम करता है ना एयरपोर्ट पे, वहां पे ये टेकॉन सिस्टम काम करता है और यही बताता है ताकि लैंडिंग आराम से इस पर किया जा सके और इजीली यहाँ पर अरेस्टेड लायर को फंसाया जा सके। इसके ऊपर ये वाला रडार को देखेंगे तो ये मेरीन रडार होते हैं, नेविगेशन रडार और मेरीन रडार। इनका काम क्या होता है, मेरीन रडार छोटे मोटे टारगेट को पकड़ते हैं, जैसे ड्रोन आ गया या छोटे सा सीप आ गए सब, नहीं तो इस इसी में बम बाँध के लड़ा जाएगा तो भड़किए जाएगा। और नेविगेशन रडार जो होते हैं वो रास्ता पता बताते हैं जहाजों को कि ये रास्ता है, इधर से जाइए, नहीं तो पता चला समुंदर ऊपर से तो दिख रहा है समुंदर है, नीचे से कोई पहाड़ खड़ा रहेगा तो पेंदिए रगड़ा जाएगा उसका। तो ऐसी समस्या ना आए इसके लिए कई तरह के इसमें रडार लगाए जाते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे ऊपर देखेंगे ये वाला, ये सेलेक्सर आर एन रडार, ये बड़े साइज़ के होते हैं, दो ठो लगाए गए हैं यहाँ पर, ये एक इस साइड में उधर से में, ये वार्निंग रडार होते हैं। ये 400 किलोमीटर रेंज होता है, 400 किलोमीटर के दायरे में कुछ भी आएगा पूरा वार्निंग सिस्टम को ये दे देगा। इस सारे सिस्टम को इसके ऊपर ही इसको लगाया जाता है ताकि वार्निंग इसको दिया जा सके। इसका जो मेन रडार लगाया गया है एमएम स्टार रडार लगाया गया है, मल्टी फंक्शनल रडार। ये एमएम स्टार यहाँ पर देखेंगे, ये इस शेप में बनाया गया है और एक यहाँ पर बनाया गया। हालांकि शायद इसमें अभी इसको फिट नहीं किया गया, क्योंकि जब इसमें फिट किया जाता है एमएम मल्टी फंक्शनल रडार तो ये हल्का सा उभार आ जाता है, कोई जरूरी भी नहीं। देखिए यहाँ हल्का हल्का उभार देखने को मिलेगा। ये पूरे 360 डिग्री के डायरेक्शन में कई सारे टारगेट को निशाना बना सकते हैं। जैसे मान के चले अचानक दस ठो पचास ठो जहाज़ आ गया, दस ठो मिसाइल आ गया, दो ठो हेलीकॉप्टर आ गया, ड्रोन आ गया, इसको कोई टेंशन नहीं, सब पे नज़र रखेगा, एक ठो पे लॉक कर देगा इधर उधर में। तो ये multi functional M F multi functional star radar होते हैं। ये इसका मेन रडार है। हालांकि इस पे चालू कर दिया गया होगा या नहीं भी किया होगा तो फिट करने में कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आता है। इसके अलावा इस पे ये जो एंटीना देख रहे हैं ये बहुत महत्वपूर्ण काम करता है। ये कैमिट सिस्टम होता है, ये एंटी रडार होता है। इसे जहाजों के ऊपर वाले भाग में यहाँ पे शिफ्ट कर दिया जाता है इस टाइप का। ये क्या करता है, अगर दुश्मन का रडार हमारे विक्रांत को पकड़ेगा ना तो उसको भटका देगा, वो उसको फिगर नहीं बनने देगा, उसको भटका देता है, तो इसलिए इसे एंटी रडार कहते हैं। तो दुश्मन अगर कोई मिसाइल मारेगा हमारे जहाज़ के ऊपर ना तो ये मिसाइल को भटका देगा, क्या इधर नहीं ना उधर गिरो, उधर उधर विक्रांत है इधर, तो भटका देता है वहां पर।
जिससे कि निशाने चूक जाते हैं। समुद्र में किसी भी तरह का टावर या वायर नहीं बिछे रहते हैं जिससे कि आप बात कर सके। वहाँ सैटेलाइट ही एक चीज़ होता है तो सैटेलाइट से बात करने के लिए सैटेलाइट कम्युनिकेशन, इसी के इसे शॉर्टकट में सैटकॉम कहते हैं, सैटेलाइट कम्युनिकेशन। ये बहुत संख्या में यहाँ देखेंगे आप, सैटेलाइट कम्युनिकेशन के लिए यहाँ पर लगाया गया है। ये सैटकॉम होते हैं सब, जो सैटेलाइट से आराम से कम्युनिकेट कर सकते हैं, अपने एरिया वगैरह को कम्युनिकेशन में कोई खास दिक्कत नहीं आती है। सैटकॉम के अलावा इसमें सबसे जो एडवांस लगाया गया, एडवांस कंपोजिट कम्युनिकेशन सिस्टम होते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा नेटवर्क को कंट्रोल करके रखता है। ये एंटीना के एक पूरे ग्रुप को कहते हैं, इसमें बहुत सारे एंटीना लगे रहते हैं। आप यहाँ देखेंगे तो ये लगे लगाए गए हैं। ये क्या करता है, इस जहाज़ को कम्युनिकेशन करने में यही मदद करता है। ये जो INS Vikrant है, ये किसी एयरक्राफ्ट से कैसे संपर्क करेगा, इसी एंटीना के माध्यम से जो उड़ रहा हुआ ड्रोन है या जहाज़ है या हेलीकॉप्टर है। इसके अलावा सबमरीन से कोई पानी के अंदर है तो वो सिग्नल देगी तो यही पकड़ेगा। इसके अलावा तट पर मान के लिए मुंबई के तट से कोई आदेश आया तो यही पकड़ेगा। तो एक तरह से समझिए कि पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम को यही कंट्रोल करके रखता है। सेकेंडरी सर्वेलांस रडार को इसके टॉप पर यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ लगाया गया है। ये रडार जहाजों के पोजीशन को दिखाता है। जैसे हमारे खुद के जहाज़ मान के चले राफेल वगैरह हैं या मिग 29 के हैं, इनके ऊपर भी रडार लगे होते हैं, लेकिन इस रडार की क्षमता ज़्यादा नहीं होती है। तो ये अगर उड़ते हुए गए, इनको रास्ता दिखाना है कि भाई देख तुम्हारे पीछे से दूसरा जहाज़ आ रहा है, तो ये वाला रडार पता कर लेता है कि रे भैया हमारा मिग गया है, उसके पीछे पाकिस्तानिया का भी है, तो उसको ये वाला रडार तुरंत बता देगा, पलट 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 मार एक मार मार देगा वहाँ पर। डेक के अंदर जो होते हैं पूरे सेलर वगैरह रहते हैं, इनके अंदर जिम, प्लेग्राउंड वगैरह सारी चीज़ों का व्यवस्था होता है, खाने पीने का आइटम रहता है, इनमें छह महीने का सामान को स्टोर कर सकते हैं। इसमें रोड, ब्रेड, बिस्किट ये सब बनाने के लिए बेकरी मशीन होती है, हॉस्पिटल होता है, सब चीज़ इसके अंदर। ये चलता फिरता शहर है, इतना खतरनाक होता है यहाँ पर। पाकिस्तान को टेंशन हो गया इसको लेके, उसका कह रहा है कि इतनी फैसिलिटी तो उसके कराची शहर में नहीं है जितना अकेले इसमें। इसके ऊपर वाले इस पार्ट को हम लोग कहते हैं एविएशन कॉम्प्लेक्स, इसे आइलैंड भी कहते हैं लोग यहाँ पर, नहीं तो इसे एविएशन कॉम्प्लेक्स या सुपर स्ट्रक्चर कहते हैं। इसी पे सारा कमांड सिस्टम इसी पर रखा गया रहता है। अब यहाँ पे कोई जहाज़ लैंडिंग वगैरह करती है तो इसी में से एयर ट्रैफ़िक कंट्रोलर एटीसी वगैरह का काम यहीं से होता है। जैसे देखिए यहाँ पर इसके अंदर बैठे हैं लोग ना, यहाँ से इस, यहाँ से टुकुर टुकुर झांकेगा, जहाज़ लैंड किया या नहीं किया, खाली है या नहीं रनवे वगैरह, ये सब चीज़ को ये एविएशन कॉम्प्लेक्स या सुपर स्ट्रक्चर से ही देखते हैं लोग। इसके ऊपर जो होता है ये वेदर रडार को भी लगाना ज़रूरी है, ताकि इन्हें पहले से चेतावनी मिल जाए कि आगे मौसम खराब है, चक्रवात, तूफ़ान, सुनामी या कोई भी मौसम में गड़बड़ी आएगा तो इनका खुद का वेदर सिस्टम होता है, बता देता है महाराज कैप्टन साहब उधर जा रहे हैं, टाइटेनिक वाला हाल हो जाएगा, गड़बड़ मौसम है उधर, ठंडा पड़ रहा है, मोड़िए मोड़िए दाहिने मोड़िए, पहले ही मोड़ देगा, नहीं तो जाकर थूर लेगा टाइटेनिक की तरह अपने, सब पैसे डूब जाएगा हम लोग का। तो इस तरह से ये सी ट्रायल पे निकला है, जितने चीज़ें बताएँ इसका एक साल तक गहन जाँच होगा, काम कर रहा है कि नहीं। अब हम लोग का थर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर INS विशाल, अब इस पे डिस्कस हो रहा है कि इसके चाहिए कि नहीं चाहिए। बजट के अभाव में कहा जा रहा है कि भैया इसको नहीं चाहिए, हालाँकि हमें थर्ड एयरक्राफ्ट की ज़रूरत ज़रूरी है वहाँ पर, और थर्ड एयरक्राफ्ट जो आएगा उसमें ये स्की जंप वाला सिस्टम नहीं होगा, इसकी जब में जहाजों को ऐसे इसके ऊपर जाके ऐसे जंप करके उड़ाया जाता है, जिस वजह से अपनी फुल फुल क्षमता से नहीं उड़ पाती है। जबकि अमेरिका वगैरह में देखेंगे तो उसमें कैटापुल सिस्टम है, छोटे से रनवे बस इतने दूर में जहाजें उड़ जाती हैं, दो दो रनवे। इसमें क्या किया जाता है ना, जहाज़ के निचले चक्के को नीचे एक मशीन होती है गुलेल टाइप का, उसमें फंसा दिया जाता है और वो उसको फेंक देता है ऐसे गुलेल टाइप का। तो उड़ाने के लिए कोई दिक्कत ही नहीं है। तो विक्रांत में हम लोग इस, इस आने वाला थर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी और रखना भी चाहिए हम लोग को, क्योंकि देखिए थर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर की हमको ज़रूरत है ही है, क्योंकि भारत की जो तटरेखा है, आप देखेंगे एक लंबी तटरेखा है, तो इसको हमेशा दो एयरक्राफ्ट चाहिए। अब हम कहेंगे सर दो ठो है, भाई एक ठो अगर सर्विसिंग में जाता है ना तो छह महीना लगते हैं उसको रिपेयर सर्विसिंग, इतना बड़ा एरिया है उसको करने में, तो एक ठो तो सर्विसिंग में जाएगा, तो एनी टाइम हमारे पास एक ही अवेलेबल रहेगा, तो तीन ठो रहेगा तो एक ठो सर्विसिंग में गया, दो ठो रेडी है, तो हमें तीन चाहिए, एक, एक हिंद महासागर, एक, एक अरब सागर, एक बंगाल की खाड़ी, एक सर्विसिंग के लिए चाहिए। और दूसरा हमें बनाने में जाता क्या है, वरना यूक्रेन का हाल हो जाएगा। दुनिया में सबसे ज़्यादा एयरक्राफ्ट मतलब पानी वाली जहाजों को बनाया था यूक्रेन ने। जब रूस जो था यूएसएसआर था, उन्नीस सौ इक्यानवे में जब यूएसएसआर टूटा तो इसके जितने भी वो शिपयार्ड थे उसको छोड़ दिया गया। दुनिया में जितने भी बड़े बड़े रूस ने एयरक्राफ्ट कैरियर बनाए हैं वो सब के सब यूक्रेन में बने हैं। और आज हाल यूक्रेन का ये हो गया है कि यूक्रेन जहाज़ बनाना भूल गया, क्योंकि उसने कुछ आगे शिप बनाए नहीं, अब उसको जहाज़ बनाने के लिए तुर्की से खरीद रहा है। तो वही हाल हमारा हो जाएगा। अगर हमारे पास कैटापुल्ट टेक्नोलॉजी नहीं है जो जहाजों को उड़ा, उड़ा सके, तो क्या दिक्कत है भाई साहब हम लोग को? हम लोगों ने ऑलरेडी बना रखा है एक एयरक्राफ्ट कैरियर, ये विक्रांत, विक्रांत हम लोग के पास ऑलरेडी है, हमारे पास इसका डिज़ाइन है, नक्शा है, हर चीज है। अगर हमारे पास थर्ड बनाने के लिए खर्चा आता है तो इसी को कॉपी करके एक और बना दीजिए, ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा। ना आपको अलग से इंजीनियर बुलाना है, ना डिज़ाइन बनवाना है, ना कोई कटिंग का सांचा अलग बनाना, सब कुछ फिट है वहाँ पर। जैसे मान के चलिए हम किसी दर्जी के पास गए कपड़ा सिलवाने के लिए और दो महीना बाद कहें कि यार ये कपड़ा तो ठीक ही हो रहा है, एक और सिलवा लेते हैं, तो हमको मेहनत थोड़ी करना है, कपड़ा खरीद के दे देंगे, उसके पास नाप ऑलरेडी है, तो हमारे पास ऑलरेडी नाप पड़ा हुआ है विक्रांत का, एक और बना के दे देंगे, तीन तो हो ही जाएगा यहाँ पर। देखिए डर भी जरूरी होता है, संख्या बहुत मायने रखती है। कोई कहेगा पाकिस्तान के पास कितना एयरक्राफ्ट करिए, एक को नहीं। चाइना के पास अभी फ़िलहाल एगो है, एगो बन रहा है, 2030 तक 10 गो कर लेगा, अरे 10 गो कर लेगा, और 2030 तक हम लोग मॉडले बनाएँगे, तब तक इसी को छाप के रख दीजिए। हमारे इंजीनियर क्या खाली बैठे रहेंगे सब 2030 तक? और हम तो कहते हैं कि भाई एयरक्राफ्ट कैरियर में बहुत खर्चा आता है, एक जहाज़ खरीदो, उसके ऊपर हेलीकॉप्टर अलग से खरीदो, उसके ऊपर मतलब एयरक्राफ्ट लड़ाकू जहाज़ अलग से खरीदो, उससे अच्छा है कि हम लोगों को एक आइलैंड बना लेना चाहिए आर्टिफिशियल। देखिए हमारे पास ऑलरेडी जो है, यहाँ पर हमारा ये अंडमान निकोबार है, यहाँ हमारी नेवी ऑलरेडी डिप्लॉयड है, यहाँ रडार एयरपोर्ट वगैरह सब है, यहाँ लक्षद्वीप में है। तो भारत को क्या करना चाहिए कि हम लोग को यहाँ पर एक और से अलग से आइलैंड बना दीजिए, एक यहाँ बना दीजिए। ये क्या करेगा, ये पूरे एरिया को कंट्रोल कर लेगा, ये पूरे एरिया को कंट्रोल कर लिया, यहाँ ऑलरेडी हमारा अंडमान निकोबार पूरा कंट्रोल कर लिया, चाइना घुसो सा शुरू तो नहीं यहाँ पर। और एक हम लोग को यहाँ बना लो और एक इस साइड बना लीजिए, ये हमारा लक्षद्वीप है, ये पूरे बॉर्डर को कंट्रोल कर लेगा। यहाँ एक आइलैंड बना लेते हैं इंटरनेशनल बॉर्डर में, कौन चिल्लाने आएगा, चाइना बोल बनाइए ले, कौन इधर कोई है ही नहीं चिल्लाने वाला, यहाँ पर पाकिस्तान चिल्लाएगा उसको चिल्लाने दीजिए यहाँ पर।
ये एरिया से यहाँ कंट्रोल कर लेंगे, एक आइलैंड इधर बना देंगे, चाइना ने यहाँ जिबूती में बना रखा है, कंट्रोल हो गया, खत्म कहानी। अब जो हमारे बचे सब विक्रांत वगैरह, उसको छुट्टा साड़ की तरह टहलने दीजिए कि तुम टहलो जी भाई, इधर कोई दिक्कत नहीं है। और इस आइलैंड पे कोई झमेला नहीं ना होता है, आपको टेंशन फ्री है, आपका इतना एरिया आपको देखिएगा तो ये एरिया सेफ़ हो गया, ये एरिया सेफ़ हो गया। अब इस आइलैंड को ना इसको दुश्मन के बम गिराने से झमेला है। अब भाई जहाज़ पे बम गिराएँगे, डूब जाएगा थोड़े गिरेगा, जहाँ बम गिरेगा वहीं कुछ हल्का सा डिस्टर्ब होगा। और आप यहाँ पर पूरा रडार फिट कर लीजिए, आर्मी के रहने का जगह बना दीजिए, हर चीज़ बना सकते हैं। और इसमें कम खर्चा है और सिंगल इन्वेस्टमेंट है, एक बार बनाइए, इसका कोई एक्सपायरी डेट नहीं है। जहाज़ का तो एक्सपायरी डेट हो जाता है, वहाँ पे उसको फ्यूल चाहिए, डीजल चाहिए, बैटरी चाहिए, जनरेटर चाहिए, ये चाहिए, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं। उसके लिए साइज़ मायने रखता है, साइज़ बड़ा नहीं होना चाहिए, इसमें पूरा बनाइए, यहाँ पर पूरा हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, कम खर्चा में आ जाएगा। तो हम तो कहते हैं कि इस साइड आइलैंड से कवर करके, इस साइड आइलैंड से, और दो को यहाँ पे तीन गो लेते ही एगो सर्विसिंग होगा, दो छुट्टा साड़ की तरह घूमेंगे सब। आप क्या सोचते हैं कि क्या हमें आइलैंड पे वर्क करना चाहिए कि नहीं? क्योंकि इतना बड़ा जो एयरक्राफ्ट कैरियर है, ये एक मिसाइल भी अगर इस पे बढ़िया से हिट कर जाएगा तो रिस्क है। हालाँकि मिसाइल को ये हिट होने नहीं देता, इसमें बहुत सारे सिस्टम लगे हुए हैं। अब पाकिस्तान क्या क्या कहना है, देखिए ये सब साले सब पूरा बैल है सब। अब हमारा जो विक्रांत है, तो विक्रांत की कॉस्टिंग जोड़ दीजिएगा, उसके ऊपर मिग 29 के जो 36 जहाज़ आएँगे उनकी कॉस्टिंग जोड़िएगा, उस पर 10 हेलीकॉप्टर आएँगे उसकी कॉस्टिंग जोड़िएगा, उसके साथ जो पूरा बैटल ग्रुप चलेगा उसका कॉस्टिंग, उस पर चौसठ बराक मिसाइल जुड़ेंगे उसकी कॉस्टिंग जोड़िएगा, तो मोटा मोटी 12 बिलियन डॉलर पड़ेंगे। और पाकिस्तान के पूरे तीनों सेनाओं को मिला दीजिएगा, थल सेना, वायु सेना, जल सेना, नौ सबको, तो 11 बिलियन डॉलर का बजट है। सोच रहे उनके पूरे बजट से ज़्यादा हम लोग का एगो जहाज़ है। तो ये क्या करे सब? तो इन्होंने चाइना से चाइना इनको ठग दिया। अरे बैल कहीं का। चाइना ने कहा हमने एक मिसाइल बनाया है, मिसाइल का नाम है सी एम फोर हंड्रेड, ये मिसाइल जाके मार देगा विक्रांत को। इन गधों को इन्होंने बताया ही नहीं कि इस मिसाइल में गाइडेंस सिस्टम उन्होंने दिया ही नहीं है। अब विक्रांत अपना जगह बदल देगा तो ये वहीं जाके गिर जाएगा। पूरी तरह से लोल है सर। इनको दे दिया है, कितना दिया है? साठ गो। जबकि इन गधों को कुछ पता ही नहीं है कि INS Vikrant जो है चौसठ गो बराक एट मिसाइल रखता है। ये बराक एट मिसाइल इजराइल का बना हुआ, इंडिया इजराइल मिल के बनाए हैं सब, और आयरन डोम जो इजराइल ने गाजा के रॉकेटों को मार देता है ना, उसका बाप है ये। आयरन डोम की तो क्षमता दस किलोमीटर होता है, इससे डेढ़ सौ किलोमीटर मारेगा, और उसके आगे ही कह रहा है कि हम फेंकेंगे मर। अरे यार, इस, अगर विक्रांत चुपचाप अपना लंगर गिरा के ब्रेक मार देगा ना तो तुम्हारा मिसाइल पानी में गिरेगा। और तुम्हारा जे एफ़ सेवेंटीन एक लड़ाकू जहाज़ दुए को लेकर उड़ सकता है, और इसके ऊपर हमारे विक्रांत के ऊपर ऑलरेडी फाइटर जहाज़ है, ये जाके उस जहाज़ को मार देंगे तो ना हम मार देंगे यहाँ पर। उसके अलावे 76 एम एम का कैनन लगा हुआ है, तोप से मार के गिराया जा सकता है। या फिर हमारे पास ए के six six hundred sixty machine gun लगे हुए हैं, ये पॉइंट मशीन गन होते हैं, इनको रडार से फिट कर दीजिए, ये जिधर देखेंगे निशाना लगाने की ज़रूरत नहीं, रडार से देख के मार देते हैं वहाँ पर। लेकिन ना ये मार के गिरा देंगे हमारे विक्रांत को। इन ससुरों को कुछ अते पते नहीं है यहाँ।
I hope आप विक्रांत के सारे एवियोनिक्स और रडार सिस्टम को समझ गए होंगे। आपकी क्या राय है, भारत को केवल एयरक्राफ्ट कैरियर पर डिपेंड रहना चाहिए कि साथ साथ इसके पैरेलल आइलैंड पर भी डेवलप करना चाहिए? क्योंकि चाइना ने आइलैंड्स को मिलिट्री आइलैंड बना रखा है, दुबई ने तो आइलैंड पर पूरा शहर ही बसा रखा है। यूपीएससी या स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम में मेंस में आप देखेंगे साइंस एंड टेक के पोर्शन में एक क्वेश्चन ऐसे ज़रूर रहते हैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। तो ये अभी करंट का है तो ये अक्सर पूछने की संभावना भी है। और बीपीएससी का तो नोटिफिकेशन भी दिसंबर में एग्ज़ाम भी है, दरोगा, सीडीपीओ, बीपीएससी लाइन से सबके एग्ज़ाम है। इसके बैचेज भी बहुत जल्दी आने वाले हैं। सत्रह अगस्त से क्लास भी खुल जाएगा और बैच जैसे आएँगे तो हम आपको उसका इन्फॉर्मेशन दे देंगे, उसके बैच कब आते हैं। और आप सभी लोग को पंद्रह अगस्त की ढेर सारी शुभकामनाएँ। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।